जाईका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम आपके साथ सेर करेंगे काली मीच चिकन विथ वाइट ग्रेवी की रेसिपी तो चलिए सुरू करते हैं काली मीर्ज चिकन विथ वाइट ग्रेवी बनाने के लिए सबसे पहले हम चिकन को मेरिनेट करेंगे इसलिए हमने यहाँ पर 750 ग्राम बोन लेश चिकन लिया है इसमें हम एट कर देंगे 250 ग्राम दही तो दही हमने यहाँ पर फ्रेस लिया है और दही बिल्कुल गाढ़ा है और इसी के साथ हम इसमें एक टी स्पुन भर के काली मिर्श पाउडर एट कर देंगे इसी के साथ एट करेंगे एक टी स्पुन नमक और इन सारी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे और अब इसे कवर करके आदे घंटे के लिए मेरिनेट करेंगे आप इसे दो से तीन घंटे के लिए या फिर ओवरनाइट फ्रीज में रखके भी मेरिनेट कर सकते हैं और अब हमने एक पेन में एक चोथाई कप तेल लिया है इसमें हम एट कर देंगे एक टेबल स्पून बटर बटर मेल्ट होने के बाद हम इसमें एट करेंगे प्यास काजू और छोटी हरी मिच तो हमने दो मीडियम साइस की प्यास को इस तरह स्लाइसिस में काट लिया है इसी के साथ 20 काजू लिये हैं और 3 छोटी हरी मीच लिये है और अभी हमें प्यास को तब तक फ्राइ करना है जब तक ये थोड़ी सोफ्ट ना हो जाए क्योंकि हम वाइट ग्रेवी बना रहे हैं तो प्यास का कलर चेंज ना ही करेंगे बस ये हलकी सी सोफ्ट हो जाए तब तक हमें इसे फ्राइ करना है तो कुछ देर तक फ्राइ करने के बाद आप देखेंगे कि प्यास थोड़ी सोफ्ट होने लगी है लेकिन आपने देखा कि प्यास का कलर चेंज होने से पहले ही हम इसको तेल में से निकाल रहे हैं तो इसे तेल में से निकाल कर रूम टेंपरेचर पर अच्छे से ठंडा कर लेंगे और अच्छे से ठंडा हो जाने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी एट करके मिक्सी में इसका फाइन पेस्ट बनाएंगे प्याज काजू और हरी मिच को हमने तेल में से निकाल लिया है तेल ओलेडी गरम है तो इसमें हम कुछ खड़े मसाले एट करेंगे जैसे की एक टीस्पून जीरा, पांच काली मिच, एक बाद्यान का फूल, दो हरी लाइची और एक इच का दालचिनी का टुकड़ा और जीरे को तेल में चटकने देंगे और अब हम इसमें एट कर देंगे दो टेबल स्पून अद्रक और लहसुन का पेस्ट अदक लहसुन का कच्चा पंदूर होने तक हम इसे भी तेल में एक से डेढ़ मिनिट तक फ्राई करेंगे एक से डेढ़ मिनिट तक हमने इसे तेल में भून लिया है और अब हमने प्यास, काजू और छोटी हरीमिश का जो पेस्ट बना कर रखा है उसे इसमें एट कर देंगे और पंच मिनिट के लिए हम इसे लोफ लैंपर अच्छे से भून लेंगे तो मसालों को low flame पर भूनने के बाद हम इसमें एट कर देंगे मेरिनेट किया हुआ चिकन मिला लेंगे इसे और अभी हमें इसे लगाता चलाते हुवे high flame पर 5-7 मिनिट के लिए और भून लेना है तो इस मसाले के साथ चिकन को high flame पर पकाएंगे और इसे लगाता चलाते रहेंगे तो यहाँ पर इसे लगाता चलाते हुए हमने 5-7 मिनिट के लिए हाई फ्लेम पर भूल लिया है और अभी हमें चिकन को गलाना है इसलिए हम इसमें एक चोथाई कप पानी एट कर देंगे तो मेरिनेशन के बोल को खंगाल कर एक चोथाई कप जितना पानी हमने इसमें एट कर दिया है तो इस चिकन ग्रेवी में हम पानी की कौंटिटी थोड़ी कम ही रखेंगे इसे अच्छे से मिला लेंगे और अब हम इसे कवर करके लोफ लेम पर 20-25 मिनिट के लिए पकने देंगे बीट-बीट में इसे चेक कर लेंगे क्योंकि हमने इसमें काजुएट किये हैं अगर हमने इसे चेक नहीं किया तो नीचे दाग भी लग सकता है 20-25 मिनिट तक लोफ लेम पर पकाने के बाद आप देखेंगे कि इसमें से तेल रिलीज होने लगा है और चिकन की मसालों के साथ अच्छे से भुनाई हो गई है तो एक बार इसे चेक कर लेंगे काली मिच चिकन की इस रेसिपी को आप अपने घर पर कभी भी ट्राइ कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है और बहुत ही टेश्टी डिस बनकर तयार हो जाती है और इस टेज़ पर हम इसमें काली मिच का पाउडर और नमक एट करेंगे क्योंकि ये दोनों चिज़ें हमने चिकन को मरिनेट करते वक्त एट की थी इसलिए अभी हम इसमें सिर्फ हाफ टी स्पून नमक और हाफ टी स्पून काली मिच पाउडर एट करेंगे मिला लेंगे इसे और इसी के साथ हम इसमें मलाई एट करेंगे तो हमने यहाँ पर दो टेबल स्पून मलाई ली है आप यहाँ पर 2 टेबल स्पुन जितनी फ्रेस क्रीम भी एट कर सकते हैं तो क्रीम या फिन मलाई एट करने के बाद हम इसे लो फ्लेम पर 1-5 मिनिट के लिए और पकाएंगे तो मलाई एट करने के बाद हमने इसे 1-5 मिनिट टक और पका लिया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काली मी चिकन बनकर बिल्कुल तयार है अब हम गेस की फ्लेम को ओफ कर देंगे और इसमें थोड़ा सा हरा धन्या एट करके अच्छे से मिला लेंगे तो देखा आपने किसे जट पट बहुत ही असानी से चिकन की मज़ेदार सी रेसिपी बनकर तयार हो गई वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेर और कॉमेंट करें रेसिपी ट्राइ करने के बाद कॉमेंट बोक्स में हमारे साथ अपने एक्सपिरेंस जरूर से सेड करें चैनल पर नए है तो मेरी आपसे हमबल ली क्वेश्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं फिर मिलेंगे जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर एक नए रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुडबाई